नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में तेज हवा और बारिश का alert. Khesari के साथ Bhojpuri film अवैध में नजर आएंगे Ranjan Sinha. JEE main के दूसरे चरण का रिजल्ट हुआ जारी। पीएम मोदी के मन की बात का सौवां एपिसोड आज। छत्तीस साल के हुए भारतीय टीम के कप्तान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में तेज हवा और बारिश का alert. इन दिनों Bihar के मौसम में बदलाव होने की वजह से लोगों को भीषण गर्मी से काफी राहत मिली है। बता दें कि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार Bihar की राजधानी Patna समेत अन्य कई जिलों में तेज हवा के साथ बारिश होने के आसार जताए गए हैं। इसके लिए मौसम विभाग की ओर से जिलों के लिए alert भी जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि मौसम विभाग का कहना है कि राज्य में 30 अप्रैल से लेकर 2 मई तक तेज हवा और बारिश की संभावना है। इससे दिन का तापमान 31 से 32 डिग्री सेल्सियस और रात का तापमान 22 से 23 डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। इससे लोगों को गर्मी से काफी राहत मिलेगी। लाखों के जाली नोट समेत आठ अपराधी हुए गिरफ्तार। Bihar के वैशाली में पुलिस के द्वारा पाँच सौ रुपए के नकली नोटों की बड़ी खेप बरामद की गई है और साथ ही आठ लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह नकली नोटों का कारोबार वैशाली जिले के सराय थाना इलाके के पुरानी बाजार इलाके में एक मकान में चल रहा था, जिसको लेकर पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर नोटों की बड़ी खेप बरामद की गई और साथ ही आठ लोगों को गिरफ्तार किया गया। हालांकि दो लोग अभी फरार चल रहे हैं, जिनकी तलाशी जारी है। वहीं गिरफ्तार किए गए लोगों से पूछताछ चल रही है। Khesari के साथ Bhojpuri film अवैध में नजर आएंगे Ranjan Sinha. इन दिनों खेसारी लाल यादव की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है, जिसमें वे Ranjan Sinha के सामने बंदूक लेकर खड़े नजर आ रहे हैं। दरअसल यह तस्वीर उनकी आने वाली फिल्म की है। बता दें कि बहुत जल्द ही Ranjan Sinha Bhojpuri film के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव के साथ राजघराना फिल्म्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा निर्माण किए गए फिल्म अवैध में मुख्यमंत्री रंजन ठाकुर की भूमिका में नजर आने वाले हैं। उनकी यह तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। वहीं लोगों को भी Ranjan Sinha की छवि को पसंद आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस फिल्म के निर्देशक नीरज रणधीर और निर्माता आदित्य कुमार झा है। वहीं इस फिल्म को लेकर Ranjan Sinha का कहना है कि यह फिल्म एक बेहतरीन पटकथा पर आधारित फिल्म है, जिसमें मुझे उम्मीद है कि मेरा किरदार लोगों को पसंद आएगा। JEE main के दूसरे चरण का रिजल्ट हुआ जारी। बीते दिन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा JEE main के दूसरे चरण का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बता दें कि अब दो दशमलव पाँच लाख छात्र छात्राएं जेईई एडवांस की परीक्षा में बैठेंगे, जिन्होंने JEE main के पहले और दूसरे सत्र में बेहतर अंक प्राप्त किया है। उनके लिए ऐसी संभावना जताई गई है कि वैसे छात्र जिनका निन्यानवे परसेंटाइल से अधिक है, उन्हें सिर्फ एनआईटी त्रिची, वारंगल, सूरतकाल, इलाहाबाद, राउरकेला, कालीकट, जयपुर, कुरुक्षेत्र और ट्रिपल IT Allahabad में कोर ब्रांचेस मिल सकते हैं। वहीं वैसे छात्र जिनका निन्यानवे से अंठानवे परसेंटाइल आया है, उन्हें सिर्फ के टॉप दस एनआईटी की कोर ब्रांच के अतिरिक्त अन्य ब्रांच टॉप दस पीस एनआईटी और ट्रिपल IT core branch मिलने की संभावना है। इसके अलावा अंठानवे से छियानवे परसेंटाइल स्कूल वाले छात्र टॉप बीस एनआईटी की कोर ब्रांच के अतिरिक्त अन्य एवं शेष एनआईटी जिनमें के एनआईटी के साथ Patna, रायपुर, अगरतला, श्रीनगर जैसे संस्थानों में प्रवेश पा सकते हैं।
Bihar में Corona की रफ्तार बढ़ी। इन दिनों Bihar में लगातार Corona के मामलों में बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि राजधानी Patna समेत Bihar के विभिन्न जिलों में लगातार Corona संक्रमित मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है और अब तक राज्य में आठ सौ बहत्तर लोग Corona संक्रमित हो चुके हैं, जिनमें से उन्नीस लोग ऐसे हैं जिन्हें Patna एम्स और अन्य अस्पतालों में जांच के लिए भर्ती कराया गया है, जिनमें चंपारण, वैशाली, गया, Patna, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, सुपौल, पालीगंज, समस्तीपुर, सारण, अरवल और बक्सर समेत अन्य जिलों के मरीज शामिल हैं। हालांकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें डॉक्टरों के द्वारा घर पर ही आइसोलेट होकर इलाज करवाने की सलाह दी गई है। BPSC अड़सठवीं मुख्य परीक्षा का Admit Card हुआ जारी। बीते दिन Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा BPSC अड़सठवीं मुख्य परीक्षा का Admit Card जारी कर दिया गया है। बता दें कि उम्मीदवार BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in या ऑनलाइन bpsc.bihar.gov.in पर जाकर Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही आयोग के द्वारा एक नोटिस भी जारी किया गया है, जिसमें यह स्पष्ट कर दिया गया है कि किसी भी उम्मीदवार को Admit Card डाक के माध्यम से नहीं भेजा जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परीक्षा की शुरुआत बारह मई से हो रही है, जो कि अठारह मई तक चलेगी। इस परीक्षा के माध्यम से तीन सौ चौबीस रिक्त पदों को भरा जाएगा। Patna में पुराने सरकारी भवनों की जगह बनेंगे नए भवन। बीते दिन शनिवार को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Bihar की राजधानी Patna के शास्त्री नगर में योग केंद्र और अधिकारी आवास का उद्घाटन करने के दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए यह जानकारी दी गई है कि राजधानी में जितने भी पुराने सरकारी भवन हैं उन्हें हटाकर नए भवन का निर्माण किया जाएगा। उन्होंने बताया कि इस कार्य को करने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिया जा चुका है ताकि किसी भी अधिकारी को रहने में किसी प्रकार की दिक्कत का सामना न करना पड़े। इसके साथ ही उन्होंने विश्व योग पीठ मुंगेर के परमाचार्य स्वामी निरंजनानंद सरस्वती और Bihar योग विद्यालय मुंगेर के प्रतिनिधि के बारे में बात करते हुए बताया कि इनसे हमारी बातचीत जमाने से होती आ रही है। हमने उनसे कहा था कि Patna में भी एक योग केंद्र रहेगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा, जिस पर इन्होंने सहमति दे दी। अब उनकी तरफ से लोग यहां आकर योग की ट्रेनिंग देंगे। इसके साथ ही इनके लोगों के लिए रहने और मुंगेर से Patna आने जाने की सुविधा सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई जाएगी। Bihar के राजधानी में तीन दर्जन क्रिकेट खिलाड़ियों के खिलाफ FIR दर्ज। एक तरफ जहां पूरे देश में कुश्ती संघ और पहलवानों का मुद्दा छाया हुआ है, तो इसी बीच दूसरी खबर Bihar की राजधानी Patna से निकलकर सामने आ रही है। बता दें कि Bihar क्रिकेट एसोसिएशन के द्वारा Patna जिला में क्रिकेट संचालन के लिए गठित तदर्थ समिति के द्वारा Patna में तीन दर्जन क्रिकेट खिलाड़ियों के खिलाफ FIR दर्ज करा दिया गया है। बता दें कि इस FIR दर्ज कराने को लेकर क्रिकेट एसोसिएशन के द्वारा कहा जा रहा है कि खिलाड़ी सोशल मीडिया पर गाली गलौज कर रहे हैं, जिस वजह से उनके द्वारा गाली गलौज और धमकी से तंग आकर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का फैसला लिया गया। Patna जिला क्रिकेट संघ की संचालन समिति के सदस्य आबदीन के द्वारा यह स्पष्ट कर दिया गया है कि वैसे खिलाड़ी जो ऐसा करते हुए पाए जाते हैं उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी करते हुए छह साल के निलंबित कर दिया जाएगा।
Bihar के युवक ने फेसबुक पर लिखा, भारत बनेगा पाकिस्तान। एक बार फिर से Bihar में पाकिस्तान को लेकर विवाद छिड़ गया है। बता दें कि ताजा मामला पूर्णिया जिले का है, जहां रहने वाले एक युवक के द्वारा फेसबुक पोस्ट में भारत विरोधी व पाकिस्तान समर्थित स्लोगन भारत बनेगा पाकिस्तान लिखा गया था। बता दें कि इस पोस्ट का स्क्रीनशॉट जमकर वायरल हो रहा है और लोग तरह तरह से पोस्ट पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं जैसे ही इस पोस्ट की जानकारी पुलिस को लगी, पुलिस के द्वारा सक्रियता दिखाते हुए तुरंत उस युवक की गिरफ्तारी कर ली गई है। बता दें गिरफ्तार किए गए युवक की पहचान शहर के कालीगंज इलाके का रहने वाला शकील अहमद के रूप में की गई है। वहीं जब इस मामले को लेकर आरोपी से पूछताछ की गई तो यह बात निकलकर सामने आई कि यह हरकत किसी और के द्वारा की गई है, इसमें उसकी कोई भूमिका नहीं है। आरोपी के द्वारा यह दावा किया गया है कि उसके फेसबुक पेज को चौबीस घंटे पहले किसी के द्वारा हैक कर लिया गया था, लेकिन मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार पुलिस की जांच में यह भी जानकारी मिली है कि आरोपी के द्वारा इससे पहले भी आपत्तिजनक पोस्ट फेसबुक पर किए जा चुके हैं। फिलहाल इस मामले की और भी गहराई से जाँच की जा रही है। पीएम मोदी के मन की बात का सौवां एपिसोड आज आज यानी कि 30 अप्रैल को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा चलाई जा रही मन की बात का सौवां एपिसोड है। बता दें कि आज के दिन को ऐतिहासिक बनाने के लिए बीजेपी की ओर से जोरदार तैयारी की गई थी। मालूम हो कि पीएम के मन की बात का सौवां एपिसोड आज ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन पर ग्यारह बजे प्रसारित किया गया। हालांकि प्रसारित किए जाने से पहले एक वीडियो भी जारी किया गया था, जिसमें बताया गया था कि मन की बात कार्यक्रम को रिकॉर्ड करने के दौरान किसी तरह की तैयारियां की जाती है। वहीं आज के एपिसोड को बीजेपी के सभी लोकसभा सांसदों के द्वारा अपने संसदीय क्षेत्र में हुए चुने एक जगह पर लोगों के साथ उस प्रसारण को सुना गया। इसमें टीवी चैनलों, निजी रेडियो स्टेशनों और सामुदायिक रेडियो सहित एक हज़ार से अधिक प्लेटफॉर्म पर ब्रॉडकास्ट होने के साथ ही संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित हेडक्वार्टर पर भी सौवां एपिसोड लाइव ब्रॉडकास्ट किया गया है। देश के सभी जिलों में अलग अलग स्तर पर आयोजन किया गया। लोगों ने एक साथ मन की बात को सामूहिक रूप से सुना। आधी रात SKMCH पहुंचे तेजस्वी यादव। Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा जब से स्वास्थ्य मंत्री का पदभार संभाला गया है, तब से लगातार स्वास्थ्य के क्षेत्र में कई कामों को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि बीते दिन आधी रात Bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव सीतामढ़ी से पटना लौटने के दौरान मुजफ्फरपुर के SKMCH अस्पताल पहुंचे। वहीं वहीं अस्पताल में उनके पहुंचते ही अफरा तफरी का माहौल बन गया। इस दौरान तेजस्वी यादव के द्वारा अस्पताल का निरीक्षण किया गया, जिसमें पाया गया कि कई डॉक्टर ड्यूटी से गायब हैं, जिसको लेकर तेजस्वी यादव ने सख्त लहजे में कहा कि निरीक्षण के दौरान अधिकतर डॉक्टर ड्यूटी से गायब पाए गए हैं, अब उनके ऊपर कार्रवाई होगी। मालूम हो कि इस पर उन्होंने अधीक्षक डॉक्टर दीपक सिंह को पूरी रिपोर्ट चौबीस घंटे के भीतर देने का आदेश दिया है। वहीं अस्पताल में कमियों को देख उन्हें सुधारने का भी आदेश दिया गया है। भाजपा के पूर्व विधायक जवाहर प्रसाद के गिरफ्तार होने पर बोले Rohtas SP. बीते दिन भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक जवाहर प्रसाद को सासाराम में हिंसा फैलाने के मामले को लेकर गिरफ्तार कर लिया गया था। वहीं उनकी गिरफ्तारी को लेकर Rohtas SP विनीत कुमार के द्वारा प्रेस वार्ता कर यह जानकारी दी गई है कि उनकी गिरफ्तारी किस वजह से की गई है। उन्होंने बताया कि सासाराम में सांप्रदायिक हिंसा के होने से पहले एक बैठक की गई थी, जिसमें पूर्व विधायक जवाहर प्रसाद, उनके पुत्र तथा अन्य लोगों के नाम शामिल थे और उसी बैठक के बाद दंगे की आग भड़की। यही वजह है कि इस मामले में पूर्व विधायक जवाहर प्रसाद की गिरफ्तारी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक इस मामले को लेकर इकतालीस नामजद सहित पाँच सौ अज्ञात लोगों पर केस दर्ज किया गया है, जिनमें से चौसठ लोगों की गिरफ्तारी की जा चुकी है।
जेडीयू सांसद कौशलेंद्र कुमार ने सीएम नीतीश से किया आग्रह। बीते दिन शनिवार को जदयू सांसद कौशलेंद्र कुमार के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से आग्रह किया गया है कि वे 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में अपने गृह जिला नालंदा से चुनाव लड़े। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार इस सीट से लड़ना चाहते हैं तो वे तत्काल इस सीट को छोड़ देंगे और यह उनके लिए सौभाग्य की बात होगी। अगर वह ऐसा करते हैं तो उन्हें गर्व महसूस होगा। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार नालंदा से लड़ते हैं तो देश में सबसे अधिक वोटों से हम उन्हें जिताएंगे। इसके अलावा नालंदा के लोग भी यही चाहते हैं। मुझे जो नालंदा की सीट मिली है वह उनकी ही दिया हुआ है और मैं उनकी वजह से ही तीन बार सांसद बना हूं। उन्होंने कहा, हमारे नेता को जो खासियत है उसे सभी लोग जानते हैं और आज पूरे देश को उनकी जरूरत है। छत्तीस साल के हुए भारतीय टीम के कप्तान। आज यानी कि 30 अप्रैल को भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा 36 साल के हो गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 17,000 से ज्यादा रन बनाने वाले हिटमैन के द्वारा जून 2007 में अपना पहला वनडे मैच खेला गया था। उसके बाद उसी साल उन्हें सितंबर में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में डेब्यू करने का मौका मिला। बता दें कि आज रोहित शर्मा क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में टीम इंडिया का कप्तान है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रोहित शर्मा इकलौते ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने वनडे में तीन दोहरे शतक लगाने का काम किया है। इसके साथ ही वह टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले भी खिलाड़ी हैं। रोहित शर्मा के द्वारा 2019 विश्व कप में पांच शतक लगाए गए थे और शतक के साथ वे वनडे विश्व कप में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले खिलाड़ी बने। वह आईपीएल में छह ट्रॉफी जीतने वाले इकलौते खिलाड़ी हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नन्नू गोलू कुमार, मृत्युंजय कुमार, बिट्टू कुमार राज, रविशंकर, शंकर मुखिया, मोटू रंगीला, मोहम्मद सकीर हुसैन, अजीत पोरस, सोहेल अंसारी, रंजीत मिश्रा, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, अर्जुन राम, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट करने वाले लोगों के खिलाफ सरकार की ओर से क्या कार्रवाई की जानी चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।